आसमान में क्यों टिमटिमाते हैं तारे? रात के अंधेरे में आसमान में टिमटिमाते तारों ने हमेशा ही इंसानों को आकर्षित किया है। वे बड़ों से लेकर बच्चों तक के लिए कौतूहल का विषय रहे हैं। तारों की रोशनी करोड़ों अरबों किलोमीटर की दूरी तय करते हुए हम तक पहुंचती है और इसमें से अधिकांश तारे तो अब तक मर भी चुके हैं। लेकिन ये तारे टिमटिमाते हुए क्यों दिखाई देते हैं? क्या इसके पीछे कोई खास वजह है या कोई वैज्ञानिक कारण? आइए जानते हैं कि इस बारे में क्या कहता है विज्ञान। दरअसल तारों के टिमटिमाने के पीछे की असली वजह हमारा वायुमंडल है, जो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और अन्य गैसों का मिश्रण बनकर हमारी रक्षा करने वाले परत की तरह काम करता है। यह पृथ्वी के तापमान संतुलित रखता है, जिससे ज्यादा गर्मी या ज्यादा ठंडक नहीं लगती है और अंतरिक्ष से आने वाली हानिकारक विकिरणों से हमारी सुरक्षा करता है। बता दें कि हमारा वायुमंडल हमें अंतरिक्ष की चीज़ों को साफ तरह से देखने से रोकने का काम भी करता है। यह अंतरिक्ष से आने वाले प्रकाश को विकृत करता है, जिससे हमें अंतरिक्ष की बहुत सारी चीज़ें साफ नहीं देख पाते हैं। यही वजह है कि हमें अंतरिक्ष में टेलीस्कोप स्थापित करने पड़ते हैं। रात को इसी वायुमंडल की वजह से कई खगोलीय पिंड हमें धुंधले दिखाई देते हैं। इस परिघटना को खगोलीय जगमगाहट कहते हैं। इन परतों के अलावा वायुमंडल के कुछ हिस्सों को उनके विशेष गुणों के कारण अलग परत नाम दिए गए हैं, जिनमें ओजोन परत और आयनमंडल भी शामिल हैं। ओजोन परत क्षोभमंडल के ठीक ऊपर समतापमंडल के निचले हिस्से में है, तो वहीं आयनमंडल मध्यमंडल और तापमंडल के बीच स्थित है, जो अंतरिक्ष से आने वाली रोशनी पर अपना भी प्रभाव डालती हैं। इन सभी परतों का तापमान और हवा का घनत्व अलग अलग होता है। जब तारों की रोशनी वायुमंडल में प्रवेश करती है तो उसे वायुमंडलीय परतों या अवरोधों का सामना करना पड़ता है और ये परतें एक बड़े मोटे लेंस की तरह काम करती हैं, जिससे प्रकाश के परावर्तन की प्रक्रिया होती है और रोशनी की दिशा विकृत हो जाती है। अंतरिक्ष से जुड़ी इसी तरह के ढेरों रोचक जानकारियों के लिए हमारे वेबसाइट JustLearning dot I N पर जाएं।